हेलो ट्रेडर्स को आज के दिन हमने ट्रेट किया था इस स्टॉक सेलेक्शन का कैसा क्या प्रोसेस उस एक चीज को हम समझाने की कोशिश करेंगे और करीब तीन या चाहर दिन के बाद से हम यह वीडियो अप्लोट करेंगे यहां पर देखें कि सबसे हाई वॉलूम मौनिंग के सेचन में आई था वो यह थी कुछ ब्लोकेश थे अभी टेइली टैम फ्रेम पर चलेंगे तो यहां पर देखने के कोशिश्च करें कुछ रिजिटन्स जैसे की एक तो यह रिजिटन्स सेकेंड थर्ट आज के सेशन में देखो गया की यहां से प्रेंस निचे कि तरफह में एक दो और यह वाला तीसरा सो यह कुछ रेस्टेंस पॉइंट्स थे क्या रिजन था बाई करने का बाई ही क्योंकि और इस स्टॉक को हमने अपने प्राविट ग्रूप में भी शेर किया था पॉब्लिक ग्रूप में भी शेर किया था बाई साइट की तरफ ही टेट करना यह भी साफ साफ हमने लिख दिया था सो क्या रिजन था उसके पीछे का एंट्री स्टॉप लॉस टार्गेट और क्यूंकि डेलो यह जो नीचवाही लाइन आप देख रो डेलो पर हमने अपना इस टॉप लॉस लगाया था और एक्जाक्ट 3161 पर हमारी एंट्री थी कौ इतरह से देखें तो सिंप्ल से ट्रेट था अभी जो सबसे लास ट्रेट अग्जेक्वीट किया था एंसे जी का ट्रेट था करीब आठिया नोजार के असवास काव्शा का प्रॉफित हमने उसके अंदर से बूग किया था तो न्सी को हमने कैसे लिए क्योंरे खिया था ती अब TCS हमने कहां से स्लेट किया और PTM और NCC को भी हमने लास सेशन में दिया था ट्रेट करने के लिए ये तीनों स्टॉक कहां से आ थे इन चीजों को हम समझाने की कुशिश करेंगे वीडियो अच्या लगता है तो इसको लाइक के जागा, कॉमेंट के जागा चैनल पर आप पहली बार आए होए तो चुनको सब्सक्राइब के जागा यहां से सबस्क्राइब पहले चलते हैं हम लोग अपनी ट्रेट बॉक उपन कर लेते हैं कितनी का कॉंट्टी थी एंड पोजिशन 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 करते हैं आज अपना प्रॉफिट है 14,200 का प्रॉफिट है विच इनफ एक अच्छा खासा प्रॉफिट है और बुक में चलेंगे और यहां पर देखे चार और आपको लेग रहे हैं पेटीम हमने दिया था बाइ करने के लिए तो यहां पर रिजक्ट हो गया हमारा और और रिजक्ट हो गया था तो यह तो rejected order है हमारा और दूसरा एक हम circle बना देते हैं एक first यह जो three order आप देखरो यह stop loss entry और targets के order है 310 कोईंटी के साथ हमने TCS को trade किया था 3161 3151.65 stop loss और 323206 पर सारी कोईंटी हमने निकाल दे थी इसको एक बार refresh कर लेते हैं 900,310,310,310,310 ठीक है एक अच्छा खास order था अच्छा खास एक trade था एक बहतरीन trade था हमारे session का और TCS के अंदर setup काफी अच्छा बना हुआ था इसके अंदर volumes के breakout हुए था morning में अच्छा खास volume के breakout हुए था पिछले हमें हमें लग रहा है कि 4 या 5 दिन से ज्यादा की volumes के breakout morning के session में हो चुए थे pre-market session में ही हो गए थे तो एक अच्छी जगह पर हमें TCS मिला कई दिन से प्राइस एक ही जगह पर रुका हुआ था और जब उसने आज breakout दिखा दिया तब हमें trade किया था तो इसको भी एक बार refresh कर लेते 14,000 14,275 रुपिस का property ठीक है अब TCS को हमने group में share नहीं किया था क्यो कि पेटियम के अंदर order execute हो नहीं रहते है जब भाई की तरफ हमने कोशिश की कि 900 quantities हमने जैसे लगा है वो order reject हो गया तो बड़ी quantities के order जितने भी थे नहीं accept नहीं कर रहा था में भी हो सकते है या espresso में ही ना हो रहा हो या सभी brokers ने फिर में भी NSC ने इसको block कर रहा हो जो बरीजन रहा हो कुल मिला करके पेटियम को trade नहीं कर सकते थे इस वज़ए से फिर हम TCS पर गए अपना scanner में open किया वहां से फिर हमने TCS को slit किया एक चीज हम explain करने के कुशिश करेंगे इसकंदर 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 को slit करने के पीछे का reason क्या है और कैसे कैसे हम इसकंदर को slit कर देखेगा एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो शुरुआत करते हैं TCS से TCS simply हम जाएंगे फटाफट stocks के इनर पर फटाफट stocks के इनर पर जाने की जरूरत ही क्यों पड़ी हम क्यों ही जाने के इसकंदर के पर देखेए हमारे पास हमारी कुछ fixed stocks की list है इसमें काफी सारे stocks हैं मतलब ऐसा है कि 60 to 70% या में भी हम शायद कम ब पड़ती रही है हाँ अब जैसे काल हुआता है कि हमें NCC या फिर पेटियम दोनों में से किसी को trade करना था NCC तो निकल गया हमें buy करना तो वो sale हो गया तो हम उसको trade कर नहीं सकते हाँ पेटियम हमें buy करना तो वो buy के तरफ यह गया बट उसके अंदर order execute हुए ही नहीं कोई मतलब भी नहीं बनता उसको करने का अब मैं देखना है कि अब हम कौन से stock trade कर पाएंगे हाला कि जवाब दे बाद में हमने जस्ट सबसे ज्यादा प्री मार्केट के session में सबसे ज्यादा वॉल्म के breakout जिस भी stock के अंदर हुए था में वह stock चाहिए था यहां पर देखे प्री मार्केट session में हमें TCS मिला second number पर एंड इसके अंदर मॉर्निंग में 1237% प्री मार्केट session की वॉल्म के breakout थे बहुत ज्यादा होते हैं यह हमने यहां से TCS को उठाया अब हमने देखा कि TCS तो हमने ले लिया चलिए मेरी watch list में आ गया अब हम इसको remove कर अब हमें TCS को trade करना है हम कैसे करेंगे simple सी चीज आप यह देखे अब जैसे TCS को objective होकर कि सिर्फ हम TCS को अगर trade करना चाहें इसके अंदर यह setup बन रहे थे कैसे एक बड़ी सी candle बन रही है अब कितनी ही candles बन रही है बट हमारी इस बड़ी वाली candle के बाहर नहीं जा रही है व इस जगे सी कर जा रहा है support सी price हमारा उपर की तरफ चला जा रहा है यहां super की तरफ चला जा रहा है और volume से चेखा से आ रहे है volumes के breakout भी TCS के अंदर ठीक ठाक हो रहे हैं मतलब एक decent से volumes के breakout हो रहे हैं बट फिर भी price जो है यह हमारा बाहर के दिशा में movement नहीं दिखा रहा है यहां पर volumes के breakout हो गए फिर छोटी फिर से volumes के breakout फिर से volumes के breakout हुआ क्या last session में ऐसा क्या special हुआ कि अपने TCS को पक्ता सबसे पहली चीज़ तो यह फटा-फट में आ गया second number पर आ है इसके बाद में price ने morning में एक gap up opening दिखाई gap up opening ऐसी थी कि price जिस range के बाहर नहीं निकल रहा था एक दू यह जितनी भी दिन थे यहां exact हमें याद नहीं है करीब चार या पांच दिन थे कि price एक रेंज के बाहर नहीं निकल पा रहा था बट इसने last trading session में जब में इसको trade किया है यानि कि Friday Friday को price ने gap up दिखा दिया अब आप खुद समझे इस पर थोड़ा सा दिमाग लगाई अपना कि price को अगर अगर बाहर नहीं जाना है तो क्या करेगा जिस तरह से जिस दिशा में हमें trade करना है किसी भी stock हो उसका opposite सोच करके चले ना कि अगर price को में buy side की तरफ trade करना है तो सोच अगर इस तरह के movements करेगा अब यहां पर क्या है अगर हमें buy करना है तो अगर इस stock को नीचे की तरफ जाना है तो किस तरह के movements इसको नहीं दिखाने चाहिए मान लेते हैं चलिए गलती से gap up कर दिया तो इसके बाद में क्या होना चाहिए फिर price हमारा इस वाली range के नीचे आ क करके अपने support के breakout ना करें confirmations हमे support breakout के selling के नहीं होने चाहिए अगर हो रहा है तो जाने दो फिर हमें मतलब ने उस चीस हम क्या देख रहा है कि हमें TCS को buy करना तो हम इसके अंदर buying के symptoms देखने की कुशिश करेंगे इसे buy करने की कुशिश करेंगे तो जैसे ही price ने हमारी range के अंदर आ करके यहां से movements करना start किये volumes के साथ में हमने क्या कि इस जगे से अपना trade execute का दिया क्यूंकि अगर इसको नीचे की तरफ गिरना है अगर नीचे की तरफ गिरना होता तो यह breakout मतलब gap up नहीं दिखाता और अगर gap up कर दिया है और फिर भी अगर इसको नीचे की तरफ तो यहां से support break करके नीचे की तरफ गिर जाता है यह resistance break नहीं करता और अगर resistance break कर रहा है और upside की तरफ ही volumes के breakout हो रहे है फिर भी price हमारा upside की तरफ सस्टेन कर रहा है तो कोई भी यह समझ सकता है कि अब इस stock को में भी उपर की दिश्या में जाना है डेलो का stop loss होगा चुप च रुका हुआ है एक range में इसको count की जाब 5-6-7 मतलब 5-2 वन वीक से ज्यादा यह stock एक range के अंदर रुका हुआ है और कल के session में क्या हुआ है कि price ने एक gap of opening दिखा दी price हम यहां से तो trade कार नहीं क्योंकि हमें मालूम है कि 3-1-6 range इसी जगह इसके पास में हमें trade execute करना है इतन तो के बाद में volumes के breakout लगातार हो रहे लेकिन price नहीं निकल रहा बाहर यहां पर volume के breakout हुए इस जगह पर volume के breakout हुए यहां पर volume के breakout हो लगातार चल रहा है लेकिन last session में बहुत ज्यादा ही volumes के breakout heavy matra में इसके अंदर volumes आ रहे थी यह trade कर रहा था अब मैं चाहिए कि higher time frame पर हमक और PTM के उपर discussion नहीं किया, यह हम just TCS के उपर discussion कर रहे हैं और stock को मैंने किस ऐसे select के इसको देख रहे हैं stock selection से याद है, अभी lower time frame को एक side में रख करके stock selection की जो वो चीज है ना, वो हम just clear करना चाहते हैं अचकी वीडियो में daily or lower time frame यह तो हम लोगों का चलता ही रहता है कोई भी stock अगर हम select कर रहे हैं फरक नहीं पड़ तो वो stock कहां से निकल कर क्या है, उसमें ऐसी कौन सी चीज होनी चाहिए कि हम उसको trade करना है अब जैसे हम आपको बताएं, NCC और PTM यह इतने सारे कोई भी stock हो सकते हैं इस दिन हमने NCC को trade किया तो उस दिन हो सकता है, डॉक्टर लाल पैतल है, पो हम trade करें क्योंकि है वो तो fixed stock है हमारा ऐसा क्या होता है fixed stock के अंदर कि हम उसको trade करते हैं fixed stock इसका यह मतलब थोड़ें कि हम उसको rose rose trade करें जो कि हमारा उसके अंदर से predefined है, पहले से ता है, जब stock हमारा उस level पर रहागा हम उसको trade करेंगे अब TCS है, मान के चलिए हमारा अगर एक TCS, एक fixed stock होता है जैसे TCS हमारा fixed stock है, तो उसके अंदर ऐसा क्या है कि हम उसको trade करेंगे तो अभी हमने जैसा बता है कि एक range है, price एक range में है, range में है, range में है, range में है हम इसको देख रहे है, fixed का मतलब कि हम उसको rose watch कर रहे है कोई stock हम देखें चाहें ना देखें बट हम इसको ज़रूर देख रहे है तो वो stock हमारा एक range के अंदर travel कर रहा है एक sniper की तरह हमें just watch करना है हम सब देख रहे हैं उपर से कि यह stock कहा जा रहा है, क्या कर रहा है, कहा पर कितनी volumes आ रहे है और इन volumes का मतलब क्या है तो हमें मालूम है कि जैसे ही यह stock upside की तरफ breakout या फिर downside की तरफ breakdown करता है gap up या gap down करता है हमारे trade करने के point पर या point of action हमें मिल जाता है कि यही area वो point है कि जो हमारा point of action बनता है इसी जगह से हमें trade execute करना है तो यह है मेरा fixed हम इसको rose watch करेंगे और जैसे यह stock हमारे point of action पर आएगा हम इसको trade करतेंगे यह होता है fixed stock कोई भी stock select करो तो उसके पीछे का secret secret in the sense कि क्यूं हम उस stock को trade कर रहे है उसी stock को क्यों select कर रहे है उसी stock को क्यों trade कर रहे है अब जैसे दुखो Tesis के ओपर अभी हम आते है थोरी दिर में और यहां NCC अब NCC देखे कहा है यहां से मैं NCC को ले लिया अब NCC के अंदर हमने कहा था कि आप इसको सिर्फ भाई करोगे हमने sale के लिया नहीं दिया था क्यों कहा था ऐसा कि भाई करोगे देखिए इस stock में यह एक area था यहां से नीचे गिर रहा है इस एक जगर से नीचे गिर रहा है यहां पर जाने के बाद में stock हमारा नीचे की दरफ गिर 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 है तो बार बर इस line के नीचे यह stock गिर रहा है price ने क्या किया था last trading session में जब आप देखोगे तो इस stock ने क्या किया था 5 minute के time frame पर हम आ जाएंगे और यह एक gap up opening दिखाता है gap up opening दिखाने के बाद में इसके अंदर एक rejection आता है यहां से एक gap up opening थी present rejection दिखाया है same कहानी जो TCS के अंदर बनी इसके अंदर भी gap up opening गुई एक rejection दिखाया है अब हमें लगा कि यह stock वापस से 9-15 के रिंज के अंदर जैसे ही इसके अंदर एक move आजाएगा क्योंकि previous days के भी कुछ ना कुछ support points यहां पर बने हुए है तो यहां से stock के अंदर movement upside के तरफ होनी चाहिए इसलिए हमने बोल दिया था साफ साफ कहा था NCC के अंदर we will go for long यह reason था NCC के लिए है अब हम इसको मेरी watchlist में रोज थोड़ी ना trade कर देंगे लेकिन हम देख रहे है कितनी बार हमने trade के NCC हो आज आते हम लोग paytm पर paytm कहा है NCC से तोड़ा से निच अपना paytm है paytm के अंदर buy करने के लिए हमने दिया था अब देख लो आप daily timeframe क्या है क्या ऐसा क्या हुआ था paytm के अंदर अरे resistance है जैसे ये इसका एक यहां से ले लेते है ये इसका एक resistance area है ये वाला point वो है जब तक नीचे है तब तक नीचे है लेकिन जब कल के session में हम देख रहे थे ये stock अपने level के ऊपर trade कर रहा है अपने resistance को break करके resistance के ऊपर के तरफ trade कर रहा है अब price के कुछ resistance बन गए है यहां से यहां से यहां से यहां से बार पर price नीचे गिर रहा है और अपने resistance को confirm कर रहा है simple है ना जब ये stock upside के तरफ निकलेगा तो हम लोग देख सकते ना भाही के लिए अब आज आप 5 minute के time frame पर हमने क्या कहा पेटियम के अंदर we will go for long और जैसे ही price इस वाली जगह पर यहां पर था शयद इस जगह पर हमने क्या कहा था कि यहां से exit मार दो यहां से बाहर निकलवा दिया तो करीब दो बज़े तक stock इस जगह पर travel करता रहा और फिर से नीचे की तरफ आगया आने तो हमें क्या मतलब उससे हमने इस जगह पर अपनी entry के और यहां पर हम exit हो गया हो गया अपना काम हो गया अब इस stock को जहां जाना है जाए फिर से हम देखेंगे कि यह stock 638 आप इसको note करके रख लो इस वाले area पर आ करके price अगर upside की तरफ के movements दिखाते है तो आप यहां से buy कर सकते हो market conditions को देखते हुए और अगर इस stock अपनी इस range के नीचे ही trade कर रहा है यह उपर की तरफ नहीं जा रहा है तो यहीं से resistance को face करो और में इसके अंदर एक short selling आ सकते है आप लोग telegram को जान कर सकते हो link description में हमने दे दिया है तो वहां से आप telegram channel कर लेज़े कोई भी stock को अगरा है कुछ अकर हम trade कर रहे हैं या किसी stock को watch करें तो वहां पर levels से देते हैं stock को देखिए कि देखिए इस stock को देखिए आज कर देखिए काफिर सारी help वहां से मिल जाती है यह तो बात हुई कि पेटियम और NCC को लेकर के हमने बता दी आई होब कि यह clear हुआ होगा stock slate करने का तरीका वह scanner फलाना मतलब वह सारी चीज़ें तो होती है वह techniques है उनकी अपनी जगा एक जो importance से वह बनी हुई है लेकिन उन सब चीज़ों के ऊपर कोई भी stock अगर में scanner में आगे इसका क्या मतलब है कि हम उसको trade ही कर देंगे इतने सारे stock फटा फटे stock screener में थे एचर मोटर है पावर गेड कोटक नेसले इनफी एकसिस हिंदुस्तान यह TCS ही क्यों क्योंकि इतने सारे स्कैनर में इतने सारे stock हैं मेरे criteria को TCS ने fulfill किया हमने TCS को trade किया मेरे पास मेरी fixed watch list में इतने सारे stock हैं लेकिन कल के session में NCC ने और Paytm ने हमारे conditions को fulfill किया हमने इन दोने stocks को पकड़ा I hope कि समझ में आजा होगा बहुत ज्यादा complicate करने की जरूरत नहीं है इसको clear न अब चलते हैं वापास हम लोग TCS पर TCS के अंदर lower time frames पर क्या हुआ है इसके पहले आप देखोगे कि price के कुछ swings लगे हुए हैं जैसे यह हमारे highs हैं यह वाला high हम लोग ले लेते हैं यह वाला जो swing था यह था इसका expected support area तो price तो नीचे की तरफ गिर रहा है हमें मौलूम है कि जब price अगर इस वाली range को भी break कर देगा तो maybe हो सकता है फिर वो यहां तक या फिर आपके इस वाली area तक आ जाए अगर इस वाली level को भी break कर देता तो यह फिर support बन जाता हमारा है न बट हुआ क्या है कि price जैसे ही हमारे previous swing के पास में आया इसके अंदर rejection से start हो गया तो जैसे ही support पर आने के बाद में आप देखोगे कि यह वाली जो अपनी candle है यह वाला point इसके ऊपर जाकर के फिर यह sustain होने लगा इसने closing कर दी और फिर यहां पर तो volumes की breakout हो गया थे यह देखिया है कि अच्छे volumes के breakout होते है एक breakout वापस से price नीचे की तरफ आया और यही area था अपने entry करने का हमने कुछ ने किया simply day low पर अपने stop loss लगा दिया day low क्यूं क्यूं कि यह वाला जो swing है अब इनमें बोला न कि price अगर इस वाले support को नीचे की तरफ तोड़ देता तो फि तो इसको जस्ट अपने resistance ब्रेक करने 915 का high थोड़ सकता है या फिर high side में चला जाए अब यहां पर जैसे यह वाली volume आई यह वाली volume आई हमने क्या किया कि बिल्कुल जो day high लगा हुआ था है इस जगह पर मुझे औरs एक्जिट कर दे तो दो तिन रुपए का work था हमें ज प्रेट समझाने से ज्यादा है important हम समझते हैं अचके session में कि stock selection का जो एक टेक्निक बोलेंगे secret बोलेंगे इसको क्या ही बोल सकते हैं हम रोग एक common sense I think common sense बोलना ज्यादा अच्छा है आप कोई भी scanner ले लो कुछ भी ले लो कहीं से वह कोई stock आया है उसको trade नहीं कर देना है अपनी fixed watch list बनाओ कुछ टेक्निक सुनी चाहिए कि daily time frame पर आपकी reading ability क्या है उसको increase करने के कुशिश करो डे बाइडियो जो वीडियोज हम upload करते हैं वीडियोज अपलोट करना थोड़ा सा slow हो चुगा है बट हम कुशिश करेंगे कि पुराने जैसे हम लोग कर रहे हैं continue वैसे करते रहे हैं तो उसको आप देखो समझो पढ़ो सीखने की कुशिश करो loss करने से कुछ नहीं रखा ह हम यह नहीं कहते हैं कि हमने आप से जादर loss किया है लेकिन हम यह जरूर कहते हैं कि हमने भी loss किया है और वो regret क्या होता है वो loss करने के बाद में क्या feel होता है न वो पता है हमें बहुत अच्छे से जब loss हो जाता है तो बस मन में यह आता है कि कहीं से भी कुछ भी मिले कोई स इस चैनल पर जितनी वीडियोज हैं, कोई भी आपको time pass नहीं लगेगा, क्योंकि एक छोटा सा short भी अगर हम upload करें ना, तो उसमें भी हम कोशिच यह कर रहे हैं, कि पूरे दिन में, जो भी हम experience हैं, वह हम share कर दें, सिधे-सिधे share कर दें, कुछ ऐसी चीज बता दें, कि जिसक एक इस system के पर focus करो, सब हो जाएगा इत्मिनान रखो, thanks and we will meet again